तो दोस्तों, आज के video main hum seekehge ms word के सारे shortcut keys के बारे में, मतलब बेसिक से लेकर एडवांस तक सारे shortcut keys सिखाऊंगा इस video में, ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाए ms word की और आप अपना काम भी बहुत ही जल्दी यहाँ पे कर पाए। बस आपने कॉपी पेंसिल ले लेनी है और साथ साथ जो मैं बता रहा हूँ शॉर्टकट्स आपने नोट डाउन कर लेने हैं ताकि आप कोई भी शॉर्टकट भूले ना। लेकिन दोस्तों, अगर आपने ये वाली पूरी पीडीएफ डाउनलोड करनी है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप हमारी वेबसाइट पे चल जाइए जो कि है W W W dot P C tips dot in. इस वेबसाइट पे जाके आप ये वाली पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही में बहुत सारी computer related tips and tricks, shortcut keys आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगी। लिंक दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों पूरी video ज़रूर देखना क्योंकि video होने वाली है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं, तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और भी डिटेल में, तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, या तो आप हमारी वेबसाइट पर चल जाइए जो कि है W W W dot creative learning by Ritesh dot in, या आप हमारी खुद की मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं creative learning by ritesh के नाम से। video के एंड में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि आपने मोबाइल ऐप कैसे डाउनलोड करनी है, हमारे कोर्सेज कैसे एक्सेस करने हैं, तो वो वाला पार्ट तो देखिए ज़रूर देख लेना। तो अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
तो आइए दोस्तों जान लेते हैं ms word की कुछ इंपॉर्टेंट और अच्छी शॉर्टकट की जो आपके काफ़ी काम आएगी। फर्स्ट तो देखिए आसान है कंट्रोल ए, जिससे कि आप सारे डॉक्यूमेंट को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल बी, मतलब अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो आप कंट्रोल बी बटन प्रेस करिए। नेक्स्ट होता है कंट्रोल सी, कंट्रोल सी से आप टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद जहाँ पे भी पेस्ट करना है वहाँ पे कंट्रोल we की मदद से पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद होता है नेक्स्ट शॉर्टकट की, वो होता है कंट्रोल डी। इसे आप करेक्टर की फॉर्मेटिंग ओपन कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास ये वाला टेक्स्ट है और अगर आप कंट्रोल डी बटन प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे फॉन्ट ग्रुप में आ जाएंगे, जहाँ पे आप different different styles, font size और फॉन्ट जो भी आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की is control E. Control E use होती है आपके अलाइनमेंट के लिए, मतलब अगर आपने टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करना है तो आप कंट्रोल ई बटन प्रेस करिए तो सेंटर अलाइन हो जाएगा। Next shortcut key is control F. Control F पता है आपको फाइंड के लिए होती है, मतलब अगर आपने कुछ भी चीज़ फाइंड करनी है तो जस्ट आप प्रेस करिए कंट्रोल एफ, तो आपके सामने देखिए फाइंड का यहाँ पे पैनल ओपन हो जाएगा। तो जो भी आपने फाइंड करना है वो आप लिखिए, एंटर प्रेस करिए, वो चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है वो होती है आपकी गो टू। गो टू होता है कि अगर आपने किसी टेक्स्ट के किसी पर्टिकुलर लाइन पे जाना है, सेक्शन में जाना है, तो आप कंट्रोल जी बटन प्रेस करिए और यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे जिस पेज पे भी जाना चाहते हैं, जिस सेक्शन पे जाना चाहते हैं वो सिलेक्ट करिए, यहाँ पे डालिए, आप उसी डायरेक्शन में यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल एच। अब जैसे कि होते हैं फाइंड के लिए कंट्रोल एफ, वैसे रिप्लेस के लिए होती है कंट्रोल एच। कंट्रोल एच से आप जो भी चीज़ रिप्लेस करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे लिखेंगे और वो चीज़ आपकी यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगी।
अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल आई। अब कंट्रोल आई की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट को यहाँ पे इटैलिक कर सकते हैं। जैसे कि मैंने प्रेस किया कंट्रोल आई तो टेक्स्ट आपका यहाँ पे इटैलिक हो गया। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल जे। अगेन ये अलाइनमेंट के लिए यूज़ होती है, मतलब अगर आपने टेक्स्ट को जस्टिफाई करना है, मतलब दोनों साइड से इक्वल करना है, तो जस्ट आप कंट्रोल जे बटन प्रेस करिए तो टेक्स्ट आपका यहाँ पे जस्टिफाई हो जाएगा। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कंट्रोल के, जो कि होती है आपकी हाइपरलिंक की। अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को लिंक करना है तो कंट्रोल के बटन प्रेस करिए, हाइपरलिंक की विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ से जिसके साथ भी आपने लिंक करना है वो आप यहाँ पे क्लिक करके उसको लिंक कर सकते हैं। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल एल, मतलब अगर आपने टेक्स्ट को लेफ्ट अलाइन करना हो तो आप कंट्रोल एल बटन प्रेस करिए। उसके बाद होता है नेक्स्ट शॉर्टकट की, वो होती है कंट्रोल एम, और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे शॉर्टकट की है वो होती है आपकी इंडेंटेशन की। आप पैराग्राफ में देखिए कहीं पे भी क्लिक करिए और कंट्रोल एम बटन प्रेस करिए तो देखेंगे आपका पैराग्राफ यहाँ पे इंडेंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल एन, मतलब अगर आपने न्यू डॉक्यूमेंट ओपन करना है तो कंट्रोल एन की मदद से आप ओपन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कंट्रोल एन किया तो आपका न्यू डॉक्यूमेंट यहाँ पे ओपन हो गया है। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल ओ, मतलब अगर आपने किसी डॉक्यूमेंट को ओपन करना है तो कंट्रोल ओ की मदद से यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल पी, मतलब अगर आपने डॉक्यूमेंट का प्रिंट निकालना है तो कंट्रोल पी की मदद से यहाँ पे प्रिंट निकाल सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल आर, अगर आपने अपने टेक्स्ट को राइट हैंड साइड से यहाँ पे अलाइन करना है तो आप कंट्रोल आर बटन प्रेस करिए तो टेक्स्ट आपका राइट हैंड साइड से अलाइन हो जाएगा। नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है आपकी कंट्रोल एस, जो आपको पता होगा वो होती है आपकी सेव की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है वो होती है आपकी कंट्रोल टी, मतलब अगर आपने हैंगिंग इंडेंट करना है, जैसे कि आपका ये वाला पैराग्राफ है और अगर आप हैंगिंग इंडेंट यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो कंट्रोल टी बटन प्रेस करिए तो आपका हैंगिंग इंडेंट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी अंडरलाइन की, जो कि है कंट्रोल यू. अगर आपने टेक्स्ट को अंडरलाइन करना है तो कंट्रोल यू की मदद से कर सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है आपकी कंट्रोल वी. अगर आपने टेक्स्ट को पेस्ट करना है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, कॉपी करके पेस्ट करना तो कंट्रोल we की मदद से पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल डब्ल्यू। कंट्रोल डब्ल्यू की मदद से आप अपने ओपन डॉक्यूमेंट को क्लोज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस किया तो ये पूछेगा आप अपने डॉक्यूमेंट को क्लोज करने से पहले सेव करना चाहते हैं नहीं, तो मैं अगर डोंट सेव कर दूंगा तो ये डॉक्यूमेंट आपका बंद हो जाएगा। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी कंट्रोल एक्स, जो कि होती है कट की, मतलब अगर आपने किसी भी टेक्स्ट को यहाँ से कट करना है तो कंट्रोल एक्स से कट कर सकते हैं और पेस्ट करना है तो कंट्रोल we से यहाँ पे पेस्ट भी कर सकते हैं। अब नेक्स्ट शॉर्टकट की है आपकी यहाँ पे कंट्रोल जेड। अगर आपने कोई भी टेक्स्ट कट लिख दिया और दोबारा वापस जाना है तो कंट्रोल जेड की मदद से अपने टेक्स्ट को यहाँ पे अंडू कर सकते हैं। अब बढ़ते थोड़ा न्यूमेरिक शॉर्टकट की की तरफ। अब जैसे कि अगर आपने टेक्स्ट की लाइन स्पेसिंग एडजस्ट करनी है तो आप कंट्रोल वन की मदद से तो देखिए सिंगल लाइन स्पेसिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अगर डबल लाइन स्पेसिंग एडजस्ट करनी है तो टू बटन प्रेस करिए तो देखिए डबल लाइन यहाँ पे एडजस्ट हो गई है।
और अगर आप कंट्रोल फाइव करेंगे तो 1.5 की स्पेसिंग आ जाएगी और अगेन कंट्रोल वन प्रेस करेंगे तो सिंगल स्पेसिंग यहाँ पे आ जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि यूज़ होती है आपकी फॉन्ट साइज इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए। तो जैसे कि अगर आपने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया और अगर आप फॉन्ट साइज इंक्रीज करना चाहते हैं वन पॉइंट, जैसे कि अभी टेन है, तो आप कंट्रोल के साथ यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट प्रेस करेंगे जो कि है राइट हैंड साइड का। तो देखिए आपका जो टेक्स्ट है वो इंक्रीज हो जाएगा वन पॉइंट। और अगर डिक्रीज करना चाहते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड का यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट प्रेस करेंगे तो आपका टेक्स्ट जो होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। अगर आपने टेक्स्ट को यहाँ पे कैपिटल करना है, जैसे कि ये वाले टेक्स्ट है कैपिटल करना है, तो उसके लिए आप प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट और ए बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे कैपिटल हो जाएगा। उसी रंग से दोस्तों अगर आपने टेक्स्ट में डबल अंडरलाइन करना है तो आप अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए और कंट्रोल शिफ्ट और डी बटन प्रेस करिए तो आपके टेक्स्ट के नीचे डबल अंडरलाइन हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने अपनी फॉन्ट की विंडो ओपन करनी है, एक शॉर्टकट की तो मैंने बताई थी आपको कंट्रोल डी, जिसकी मदद से आप यहाँ पे अपना डायलॉग बॉक्स ओपन कर सकते हैं फॉन्ट का। वैसे अगर आपने फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और एफ बटन की मदद से भी आप यहाँ पे फॉन्ट की विंडो ओपन कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। अगर वो होती है आपकी स्ट्राइक थ्रू की, मतलब अगर आपने टेक्स्ट में स्ट्राइक थ्रू अप्लाई करना है तो आप प्रेस करिए कंट्रोल शिफ्ट और एल, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा। अगर आपने टेक्स्ट में यहाँ पे हिडन कैरेक्टर्स देखने कि आपने कहाँ का एंटर प्रेस किया है, स्पेस प्रेस किया है, तो जस्ट आप प्रेस करिए यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और स्टार्ट बटन, तो आपके सामने देखिए हिडन विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि कहाँ का आपने स्पेस प्रेस किया है और कहाँ का एंटर। और अगेन आपने अगर इसको डिसेबल करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और एट बटन दोबारा प्रेस करिए। अब आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। अगर आपने फॉन्ट इंक्रीज करना है दो पॉइंट तो आप कैसे करेंगे, तो आप अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए और कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे जो आपका ग्रेटर देन का साइन होता है ना, इसको प्रेस करिए, तो आपका जो टेक्स्ट है वो दो पॉइंट इंक्रीज होगा। और यहाँ पे जो लेस देन का साइन होगा अगर इसको प्रेस करेंगे तो दो पॉइंट यहाँ पे डिक्रीज भी हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होता है कि अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में सेंट साइन अप्लाई करना है तो आप कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपने प्रेस करना है कंट्रोल बटन, बैकस्लैश बटन और सी बटन, तो आपके सामने यहाँ पे सेंट साइन अप्लाई हो जाएगा आपके डॉक्यूमेंट में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होता है कि अगर आपने अपना जो वर्ड है, जैसे कि आपका ये वाला कर्सर है और अगर आपने ये वाला पूरा वर्ड डिलीट करना है तो उसके लिए आप प्रेस करिए यहाँ पे कंट्रोल के साथ डिलीट बटन, तो आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन में वो वाला वर्ड डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे कंट्रोल के साथ बैक स्पेस बटन प्रेस करेंगे तो आपका पूरा वर्ड डिलीट हो जाएगा बैकवर्ड डायरेक्शन में। अब दोस्तों अगर आपके पास डॉक्यूमेंट है और आप डॉक्यूमेंट के बिल्कुल एंड में जाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सी शॉर्टकट की है कंट्रोल के साथ एंड बटन, तो आप डॉक्यूमेंट के बिल्कुल एंड में चल जाएंगे। और अगर शुरू में जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ यहाँ पे होम बटन प्रेस करिए तो डॉक्यूमेंट के बिल्कुल टॉप पे चल जाएंगे।
आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने अपने टेक्स्ट में कोई भी जैसे फॉर्मेटिंग करी है और आप इसको टेक्स्ट को डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग में रखना चाहते हैं तो इसके लिए प्रेस करिए यहाँ पे कंट्रोल के साथ स्पेस बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग में सेट हो जाएगा खुद ब खुद। अब दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। जैसे कि अगर आपका टेक्स्ट यहाँ पे लिखा है और आप पेज ब्रेक इंसर्ट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप चाहते हैं ये वाला टेक्स्ट नेक्स्ट पेज में आए, तो उसके लिए प्रेस करेंगे आप कंट्रोल के साथ एंटर बटन, तो आप देखेंगे आपका टेक्स्ट देखिए नेक्स्ट पेज में यहाँ पे शिफ्ट हो गया है, मतलब यहाँ पे पेज ब्रेक अप्लाई हो गया है इस डॉक्यूमेंट में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने डॉक्यूमेंट को सेव एज करना है, मतलब एक ही डॉक्यूमेंट को दूसरे नाम से सेव करना है, तो उसके लिए आपने प्रेस करना है यहाँ पे ऑल्ट और एफ बटन एक साथ और ए बटन आपने अलग से प्रेस करना है, तो सेव एज की विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं वो भी अलग नाम से। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो आपको बताएगा Unicode format for a highlighted character. मतलब आपने अगर किसी कैरेक्टर का यूनिकोड ढूंढना है तो जस्ट आप कैरेक्टर को हाईलाइट करिए और प्रेस करिए यहाँ पे ऑल्ट के साथ एक्स बटन, तो देखिए उसका यूनिकोड वैल्यू आपके सामने आ जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होता है कि अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में अपना सॉफ्ट ब्रेक इंसर्ट करना है तो आप कैसे करेंगे। अब कई बार दोस्तों क्या होता है कि हमने यहाँ पे पैराग्राफ लिखा है, अब आप इस डॉक्यूमेंट को ठीक है दो हिस्सों में डिवाइड करना चाहते हैं यहाँ से, तो या तो हम देखिए एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए नया पैराग्राफ बन जाता है, लेकिन आप इसकी जगह यहाँ पे सॉफ्ट ब्रेक इंसर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपने प्रेस करना है यहाँ पे शिफ्ट के साथ यहाँ पे एंटर बटन, तो इससे क्या होगा कि एक सॉफ्ट ब्रेक इंसर्ट होगा, मतलब ये वाला जो टेक्स्ट है वो नीचे भी शिफ्ट हो गया है, लेकिन आपका paragraph same as it is रहा। तो शिफ्ट के साथ एंटर बटन प्रेस करके आप सॉफ्ट ब्रेक इंसर्ट कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने अपने टेक्स्ट को कॉपी करना है, अब एक चीज़ तो आपको पता है कंट्रोल सी से आप कॉपी करते हैं, अब सेम चीज़ आप यहाँ पे कंट्रोल और इंसर्ट की की मदद से भी कर सकते हैं। तो उसके लिए जैसे मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, कंट्रोल के साथ यहाँ पे मैंने इंसर्ट बटन प्रेस किया अपने कीबोर्ड से, तो मैं प्रेस करता हूँ कंट्रोल बटन और इंसर्ट बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे कॉपी हो गया है। अब आपने इसी टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट करना है, तो पेस्ट करने के लिए आपने प्रेस करना है यहाँ पे, तो पेस्ट करने के लिए आपने प्रेस करना है यहाँ पे शिफ्ट के साथ यहाँ पे इंसर्ट बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे पेस्ट भी हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको पता लग गया ना, कॉपी करने के लिए आपने प्रेस करना है कंट्रोल के साथ इंसर्ट और पेस्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ इंसर्ट। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट में करंट डेट इंसर्ट करनी है, बहुत ही सिंपल सी यहाँ पे शॉर्टकट की होती है, वो होती है आपके शिफ्ट ऑल्ट और डी, तो उससे क्या आपका करंट डेट यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। और अगर आपने करंट टाइम इंसर्ट करना है तो आपने प्रेस करना है यहाँ पे शिफ्ट ऑल्ट और टी, तो इससे आपका करंट टाइम यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। अब देखिए आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होती है आपकी ऑल्ट की की मदद से। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट को क्लोज करना है तो आप ऑल्ट प्लस एफ फोर की मदद से भी अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे क्लोज कर सकते हैं। और अगर आप प्रेस करेंगे यहाँ पे ऑल्ट प्लस एफ इलेवन बटन, तो इससे आपके देखिए विजुअल बेसिक का यहाँ पे जो एडिटर विंडो होती है वो ओपन हो जाएगी, जहाँ पे आप ms word में कोई भी कोड लिख सकते हैं विजुअल बेसिक में।
और अगर आपने एक विंडो से दूसरी विंडो में शिफ्ट होना है तो ऑल्ट के साथ टैब बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने देखिए साइकिल विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशंस को यहाँ पे ओपन कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। वो होती है आपकी ऑल्ट प्लस टैब बटन। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है आपकी, वो होता है आपका ऑल्ट प्लस एच बटन। मतलब अगर आपने होम टैब में जाना है, जैसे कि आप यहाँ पे और होम टैब में जाना है, तो alt plus H button press करेंगे तो आप होम टैब में चल जाएंगे। वैसे दोस्तों अगर आप यहाँ पे alt plus N button press करेंगे तो आप इंसर्ट टैब में चल जाएंगे। और वैसे दोस्तों अगर आप यहाँ पे alt plus W button press करेंगे तो आप यहाँ पे व्यू टैब में चल जाएंगे। तो इस ढंग से दोस्तों आप ऑल्ट की का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने टेक्स्ट को यहाँ पे सेंटर करना है, जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है, इसको सेंटर करना है, इसके लिए दोस्तों आपने अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपने प्रेस करना है ऑल्ट और एच एक साथ और ए और सी बटन एक साथ, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे सेंटर लाइन भी हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते नेक्स्ट शॉर्टकट की। जैसे कि अगर आपने टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो उसके लिए आपने यहाँ पे ऑल्ट बटन प्रेस करके रखना है और उसके साथ एच बटन प्रेस करना है एक बार, और उसके बाद एच बटन दोबारा प्रेस करना है, तो इसके सामने आपकी यहाँ पे फॉन्ट की विंडो ओपन हो जाएगी फॉन्ट कलर की, जहाँ से आप अपने टेक्स्ट का बैकग्राउंड कलर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने टेक्स्ट का फॉन्ट चेंज करना है तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सी शॉर्टकट की होती है, वो होती है आपकी कंट्रोल बटन, शिफ्ट बटन और एफ बटन, तो आपके सामने फॉन्ट की विंडो ओपन हो जाएगी, जहां से आप डिफरेंट फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं अपने टेक्स्ट का।
रुकिए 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 दोस्तों, अभी तो देखिए वीडियो ख़त्म हुई है, लेकिन अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्यूटर और भी डिटेल में तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। या तो आप हमारी वेबसाइट पे चल जाइए जो कि W W W dot creative learning by Ritesh dot in, link दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में। या आप हमारी खुद की मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, जो कि creative learning by ritesh के नाम से, उसका लिंक भी नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन में। तो जैसे ही आप हमारे देखिए मोबाइल ऐप पे जाएंगे या वेबसाइट पे जाएंगे, आपको हमारे सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो कि बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। अभी तो स्टूडेंट डिस्काउंट चल रहा है आप सभी के लिए। तो जैसे कोर्सेज में एनरोलमेंट करेंगे, इसके कुछ फ़ायदे हैं। या तो आपको देखिए हर कोर्स में आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा, मतलब जैसे आप एक बार एनरोलमेंट करेंगे आप लाइफ टाइम तक जब मर्जी आपका मन करे आप वीडियोस देख सकते हैं। और साथ ही में आपको यहाँ पे फुल टाइम सपोर्ट भी मिलेगा, मतलब अगर आपको कोई डाउट है, कोई रजिस्ट्रेशन से डाउट है या कोर्स में डाउट है, तो आप हमारे नीचे दिए गए जो व्हाट्सएप नंबर है इस पर कॉल कर सकते हैं और अपने डाउट्स भी यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। और लास्ट में आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो आपको अच्छी जॉब पाने के लिए मदद करेगा। तो अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता दोस्तों कौन सी चीज़ कब काम आ जाए। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही में हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना दोस्तों मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में। Until then good bye, take care.